नमस्कार। प्रादेशिक समाचार के साथ मैं मनोज कुमार शर्मा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संसद के विशेष सत्र में दोनों सदनों से पारित महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी दे दी है। केंद्र सरकार ने अधिनियम के लिए एक गजट अधिसूचना जारी की है, जिसे नारी शक्ति वंदन अधिनियम भी कहा जा रहा है। राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद अब ये विधेयक कानून बन गया है। कानून में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं तथा दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए मौजूद कोटे के अंदर इन जातियों की महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत आरक्षण भी दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि छत्तीसगढ़ आज कांग्रेस सरकार के शासनकाल में आतंक, भ्रष्टाचार और कुशासन के त्रस्त में आ गया है। आज बिलासपुर में भारतीय जनता पार्टी की महासंकल्प रैली को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि छत्तीसगढ़ में रोजगार के नाम पर घोटाले ही घोटाले हो रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पीएससी घोटाला युवाओं के साथ बहुत बड़ा धोखा है। उन्होंने कहा कि पिछले पांच वर्षों में केंद्र की भाजपा सरकार ने छत्तीसगढ़ को बिजली, सड़क और अन्य विकास कार्यों के लिए हजारों करोड़ रुपए दिए, लेकिन राज्य की कांग्रेस सरकार के कारण केंद्र की योजनाओं का लाभ आम लोगों तक नहीं पहुंच पाया है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने गत शुक्रवार को कहा है कि अरुणाचल प्रदेश पर चीन का कोई दावा नहीं है, क्योंकि राज्य हमेशा से भारत का अभिन्न हिस्सा रहा। हाल ही में हांगझोउ में एशियाई खेलों के लिए अरुणाचल के तीन वुशु खिलाड़ियों को नियमित वीजा देने से इनकार करने का जिक्र करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जब भी सीमावर्ती राज्य से संबंधित कोई मुद्दा होता है तो चीन अनावश्यक रूप से राजनीतिक पहलू लाने की कोशिश करता है। उन्होंने ये भी कहा है कि चीन का अरुणाचल प्रदेश पर कोई दावा नहीं है और इतिहास में भी कभी अरुणाचल प्रदेश चीन का हिस्सा नहीं रहा था। ये सदैव भारत का अभिन्न अंग रहा है। श्री खांडू ने गत शुक्रवार को राज्य में शुरू हुई छत्तीसवीं senior national tug of war championship 2023 के मौके पर ये बात कही। मुख्यमंत्री ने तीन वुशु खिलाड़ियों का जिक्र करते हुए कहा है कि राज्य सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भाग लेने वाले अरुणाचल के प्रत्येक खिलाड़ी को पुरस्कृत करने की नीति के तहत 20-20 लाख रुपए प्रदान किए हैं। राज्यपाल के टी परनाइक ने चीन भारत सीमा पर तैनात सशस्त्र बलों के जवानों से हर समय सतर्क रहने और संवेदनशील सीमाओं की रक्षा में भारतीय सशस्त्र बलों की वीरतापूर्ण परंपराओं को बनाए रखने का आग्रह किया। राज्यपाल ने गत शुक्रवार को अपर सुबनसिरी जिले के सीमावर्ती गांव ताकसिंग का दौरा कर सशस्त्र बल के जवानों के साथ बातचीत की। दौरे के तहत एक सार्वजनिक बैठक को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने कहा कि वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम को लक्ष्य सीमा के पास पहले गांव में सभी सुविधाएं प्रदान करना होता है। राज्यपाल ने इससे पहले 2008 में चार कोर के जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में ताकसिंग का दौरा किया था।
ITANAGAR कैपिटल कॉम्प्लेक्स के पुलिस उप महानिरीक्षक विजय कुमार ने शुक्रवार को विशेष रूप से महिलाओं के लिए एक पुलिस नियंत्रण कक्ष वाहन पीसीआर को हरी झंडी दिखाई, जहां पुलिसकर्मी सिर्फ महिलाएं होंगी। अपने संबोधन में डीआईजीपी कुमार ने कहा है कि बेहतर पुलिस पब्लिक संबंध और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए अपनी तरह का पहला वाहन बाजार क्षेत्रों में जैसे संवेदनशील स्थानों पर तैनात किया जाएगा, जहां महिलाओं की उपस्थिति सबसे ज्यादा देखी जाती है। पापुमपारे जिले के अंतर्गत मेंगियो के स्थानीय प्रशासन ने ऑल मेंगियो स्टूडेंट्स यूनियन और गांव बूढ़ा एसोसिएशन के सहयोग से गत गुरुवार को विभिन्न क्षेत्रों में 20 हेक्टेयर से अधिक अवैध भांग की खेती को नष्ट कर दिया। रिंगतेहापा, लुरुम हेली, पुन्यू लाकांग और पिंतो पाचो क्षेत्रों में इस अभियान को चलाने के लिए चार टीमों का गठन किया गया था। मेंगियो ईएसी ताना बापू, एसडीपीओ मागातागो, कार्यकारी मजिस्ट्रेट ताबा मिल्का, मेंगियो गांव बूढ़ा एसोसिएशन के अध्यक्ष तार कामे ने अभियान का नेतृत्व किया। मलेशिया के कुआलालंपुर में चल रही वर्ल्ड आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में अरुणाचल प्रदेश के आर्म रेसलर ओनाम गामनो ने लेफ्ट आर्म बावन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। ईस्ट सियांग जिले के मबो सब डिवीजन के ngोपोक गांव की रहने वाली ओमान दिवंगत उके गामनो और सुसुर गामनो की बेटी है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू और उप मुख्यमंत्री चाउना मेन ने गामनो को उनकी उल्लेखनीय उपलब्धि पर बधाई दी है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।